बारिश के सीजन में अगेती फूल गोभी की खेती करके आप सिर्फ तीन महीनों में एक एकड़ से लाखों रुपए कमा सकते हैं, क्योंकि बारिश के सीजन में फूल गोभी का मंडी थोक भाव पच्चीस रुपए किलो से लेकर चालीस रुपए किलो के बीच में मिलता है। बारिश के सीजन में फूल गोभी की खेती करने का सही तरीका क्या है, जानेंगे इस वीडियो में आगे। हमने आज से कुछ दिनों पहले ही फूल गोभी की नर्सरी डाली थी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि बीज का जर्मिनेशन हो गया है। अब फूल गोभी की नर्सरी बारिश के सीजन में किस तरह से तैयार करें, कौन से बीज का चुनाव करें, इन सभी पर हमने डिटेल में एक वीडियो बनाया है, जिसे आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जिन भी किसान भाइयों ने अभी तक भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले तो वे इस वीडियो को लाइक करें। बारिश के सीजन में फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट किस तरह से करें जिससे कि अत्यधिक बारिश से होने वाले नुकसान से बचा जा सके। दो से तीन बार आपको खेत की गहरी जुताई करना है। वह अंतिम जुताई के समय तीन से चार ट्रॉली गोबर की खाद का उपयोग अवश्य करें। अब हम फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट बारिश के सीजन में क्यारियों की बजाय बेड बनाकर करेंगे। हमें छोटे-छोटे बेड बनाना है जिनकी चौड़ाई आप एक फीट के आसपास रखें और उनकी ऊंचाई लगभग लगभग आधा फीट से एक फीट रखें और एक बेड से दूसरे बेड के बीच की दूरी भी आप एक फीट के आसपास ही रखें। अब हम इन बेड के ऊपर फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट करेंगे। आपको फूल गोभी के एक पौधे से दूसरे पौधे के बीच की दूरी एक फीट रखना है। अब हमने यहाँ पर फूल गोभी के दो पौधों के बीच की दूरी एक फीट रखी है। इसका कारण यह है कि बारिश के सीजन में फूल गोभी के पौधे की ग्रोथ कम होती है ठंड के सीजन की तुलना में। अब जब भी आप खेत में फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट करें उससे पहले आपको खेत में सिंचाई करना है और आपके खेत में पर्याप्त नमी होना चाहिए जिससे हमारे फूल गोभी के पौधे की जड़ें मिट्टी में आसानी से चली जाए। और आपको फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट शाम के समय करना है। अब जब भी आप ट्रांसप्लांट करें उसके पहले फूल गोभी के पौधे में लगने वाले फंगस जनित रोगों से बचने के लिए आप फूल गोभी के पौधे की जड़ों को बाविस्टीन दो से तीन ग्राम प्रति लीटर पानी का एक घोल बनाएं और उसमें 10 से 20 मिनट तक डुबोकर रखें। इससे आप फूल गोभी के पौधे में लगने वाले जड़ गलन रोग से बच सकते हैं। चूंकि हम दो पौधे के बीच की दूरी एक फीट रख रहे हैं तो प्रति एकड़ आपको बीस हजार से पच्चीस हजार फूल गोभी के पौधे लगेंगे। साथ ही साथ आपको उस खेत का चुनाव करना है जिसमें जल भराव ना होता हो। अब आपने फूल गोभी के पौधों का ट्रांसप्लांट बेड बनाकर किया है और उस खेत का चुनाव किया है जिसमें जल भराव नहीं होता है और पानी बहकर निकल जाता है, तो आप इस तरह से अत्यधिक बारिश से होने वाले नुकसान से फूल गोभी के पौधे को बचा सकते हैं।
अब हम बात करते हैं कि फूल गोभी की फसल में खाद प्रबंधन कब और कितना करें। तो देखिए, हमने खेत की तैयारी के समय देसी गोबर की खाद तीन से चार ट्रॉली डाली। फिर जब आप पौधे की ट्रांसप्लांटिंग कर दें, उसके पंद्रह दिन के बाद एक बैग यूरिया और डीएपी डेढ़ बैग प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग में लें। यह हमारा फर्स्ट फर्टिगेशन शेड्यूल था। पहले खाद डालने के पंद्रह दिन के बाद यानी कि आपकी फूल गोभी की फसल तीस दिन की हो जाएगी। इस समय पर भी आप एक बैग यूरिया और डेढ़ बैग डीएपी प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग में करें। सिर्फ आप ये दो खाद फर्टिगेशन शेड्यूल फॉलो करना है। अब हम बात करते हैं कि फूल गोभी की फसल में हमें कौन-कौन से कीट व रोगों का अटैक देखने को मिलता है। तो पहले हम रोग के ऊपर बात कर लेते हैं। देखिए, फूल गोभी की फसल में ज्यादातर हम फंगस जनित रोगों का ही अटैक दिखाई देता है, जैसे कि अल्टरनेरिया पर्ण दाग रोग। इसमें आपको फूल गोभी के पौधे की पत्तियों के ऊपर गोल और भूरे रंग के धब्बे दिखाई देंगे। यह एक फंगस जनित रोग है और यह पौधे की निचली सतह की जो पत्तियां रहती है उनके ऊपर दिखाई देता है, जो कि धीरे-धीरे पूरे पौधे पर फैल जाता है। इस रोग को नियंत्रित करने के लिए आप सबसे पहले जिस भी फूल गोभी के पौधे की पत्तियों पर आपको यह रोग दिखाई दे, उन्हें तोड़ ले और खेत से दूर ले जाकर किसी भी गड्ढे में गाड़ दे और फिर उसके ऊपर मिट्टी चढ़ा दे। फिर इसके बाद में आप फंगिसाइड का स्प्रे करें। मेनकोजेब दो ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर फूल गोभी की फसल के ऊपर स्प्रे कर दें। इस तरह से आप इस रोग को नियंत्रित कर सकते हैं। दूसरा जो रोग हमें बारिश के सीजन में दिखाई देता है वह है ब्लैक रोग, काला सड़न रोग। इस रोग के अंदर जो हमारी फूल गोभी के पौधे की पत्तियां रहती है यह किनारे किनारे से पीली पड़ जाती है, जैसा कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं। इस रोग नियंत्रित करने के लिए भी आप जो भी पत्तियां प्रभावित है उन्हें तोड़ ले और उन्हें खेत से दूर ले जाकर किसी भी गड्ढे में गाड़कर ऊपर से मिट्टी चढ़ा दें। फिर इसके बाद में आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड एक ग्राम प्रति तीन लीटर पानी में मिलाकर फूल गोभी की फसल के ऊपर स्प्रे कर दें। इस तरह से आप फूल गोभी की फसल में लगने वाले फंगस जनित रोगों को नियंत्रित कर सकते हैं। अब फूल गोभी की फसल के ऊपर हमें कई सारे कीट का अटैक भी दिखाई देता है। इनमें से सबसे ज्यादा जो फूल गोभी की फसल को नुकसान पहुंचाते हैं वह है इल्ली। अब इल्ली दो तरह की होती है, अंदर की इल्ली और बाहर की इल्ली। लेकिन इनका काम यह है कि यह ज्यादातर हमारे फूल गोभी के पौधे की जो पत्तियां रहती हैं उनको खाने का काम करती है। तो जब भी आपको इल्ली का अटैक अपनी फूल गोभी की फसल पर दिखाई दे तो उसको नियंत्रित करने के लिए आप प्रोफेक्स सुपर 40 एम एल और इसके साथ में इमामेक्टिन बेंजोइट पाँच परसेंट एस दस ग्राम पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर फूल गोभी की फसल के ऊपर स्प्रे कर दे। अब हम बात करते हैं अगर हम एक एकड़ में फूल गोभी की फसल लगाते तो बारिश के सीजन में कितना उत्पादन होगा और कितनी आमदनी हो सकती है। देखिए, बारिश के सीजन हमें फूल गोभी की फसल से कम उत्पादन देखने को मिलता है, फूल का वजन भी कम मिलता है और बारिश से फूल गोभी की फसल खराब भी होती है। फिर भी आपको 80 क्विंटल के आसपास तक उत्पादन बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अगर आपको भाव 25 रुपए किलो मिलता है फूल गोभी का, तो हमारा उत्पादन हुआ था 80 क्विंटल और एक क्विंटल में 100 किलो होता है और एक किलो का हमने भाव लिया है 25 रुपए, तो हमारी आमदनी होगी 2 लाख रुपए। यानी कि आप एक एकड़ में लगाई गई फूल गोभी की फसल से 80 क्विंटल के आसपास बारिश के सीजन में उत्पादन ले सकते और 2 लाख रुपए के आसपास आमदनी ले सकते। अगर आपको प्रैक्टिकली भी देखना है कि हम किस तरह से फूल गोभी की फसल में खाद प्रबंधन करते और कीट व रोग को नियंत्रित करते, कौन सा स्प्रे देते, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम जल्द ही हमारी फूल गोभी की फसल के ऊपर एक डिटेल में वीडियो लेकर आएंगे और इसकी सीरीज भी चलाएंगे। जब भी हमारी फूल गोभी की फसल में पौधों का ट्रांसप्लांट करेंगे उसका वीडियो अपलोड करेंगे, जब खाद प्रबंधन करेंगे उसका वीडियो अपलोड करेंगे और जब स्प्रे करेंगे उसका भी वीडियो अपलोड करेंगे। इसलिए आप इस वीडियो को लाइक करें ज़्यादा से ज़्यादा और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जब भी फूल गोभी की फसल के ऊपर वीडियो आएगा आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जिन भी किसान भाइयों के मन में यह सवाल है कि कौन से बीज का चुनाव करना है और नर्सरी कैसे तैयार करना है, तो वे ऊपर दिए गए इस आई बटन के वीडियो को देख सकते हैं। धन्यवाद किसान भाइयों। जय जवान जय किसान।